नमस्कार। divorce यानी talaq, यानी एक शादी के रिश्ते का टूट जाना। जब ऐसा होता है तो ये बेशक हमारी ज़िंदगी का बेहद दुखद मोड़ होता है, क्योंकि यहाँ पर एक रिश्ता ही नहीं पूरा एक परिवार टूट जाता है। ये डिपेंड करता है कि वो जो मोड़ है उस हालातों को आप कैसे डील करते हैं, उस पर भी निर्भर करता है कि आप उस टूटे हुए रिश्ते से वापस आना चाहते हैं या फिर आगे कदम उठाना चाहते हैं, नई ज़िंदगी शुरू करना चाहते हैं। आज हम jaago में यही जानने की कोशिश करेंगे कि divorce के बाद सॉल्यूशंस क्या हैं। क्या आप divorce लेकर अलग हो जाएं या फिर आपका टूटा हुआ रिश्ता भी बन जाए। अगर आप भी अपने शादी से नाखुश हैं, रिश्ते को वापस बनाना चाहते हैं या फिर divorce लेना चाहते हैं, इन सभी कश्मकश के साथ आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं legal expert miss Rekha Agarwal. Rekha ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका jaago में।
Thank you.
और साथ ही हमारे साथ स्टूडियो में है relationship counsellor doctor Kamal Khurana. Kamal Khurana ji, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
जब शादी में अ, हमारा एक रिश्ता होता है वो जब टूटने की कगार पर आ जाता है तो हम एक कश्मकश में बेशक पड़ते हैं कि हम आगे बढ़े या ना बढ़े। लेकिन हम पहले ये जानना चाहेंगे कमल जी आप आपसे कि जब एक रिश्ता टूटने लगता है, सबके हालात अलग-अलग होते हैं, कोई एक सेट पैटर्न नहीं होता, एक पैरामीटर नहीं होता कि यही गलती होती है रिश्ते में रिश्ता टूट जाता है। क्या आपने अपने एक्सपीरियंस में ये देखा है कि टूटे हुए रिश्ते divorce तक जो पहुंच जाते हैं वो भी वापस आ जाते हैं और रिश्ता जुड़ जाता है?
अ, बिल्कुल ऐसा कई बार देखा है कि रिश्ते टूटने की कगार पे आते हैं और divorce अप्लाई भी हो जाता है, बट अ, फिर भी वो बच सकते हैं। बट इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि कौन उसे बचा रहा है अ, और अ, कौन उनकी मदद कर रहा है।
जी। हम्म, हम्म।
और दूसरी बात अ, बात ये है कि अगर दोनों के बीच में अभी भी कहीं अगर कुछ कनेक्शन बचा हुआ है और दोनों चाहते हैं उसे बचाना, तो दोनों की जो विलिंगनेस है वो होनी चाहिए।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो ऊपरी लेवल पर, ऊपरी तौर पर तो चलिए फाइल कर दिया उन्होंने और वो सारा जितना भी एंग्विश है वो निकाल दिया और एक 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 जीत हासिल कर ली कि हमने अप्लाई कर दिया है।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी।
पर अगर अंदर से कहीं अभी भी जुड़े हुए हैं और इतनी सी भी वो जो रोशनी है वो बची हुई है, तो हम उसको जोड़ सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल खुराना जी, जैसे कि आपने कहा कि कनेक्शन ढूंढने की बात है कि अगर कहीं ना कहीं कनेक्शन बचा हुआ है तो आपका टूटा हुआ रिश्ता भी वापस जुड़ सकता है। रेखा जी, आपने बहुत से केसेस देखे हैं, तो क्या आपने ऐसा एक्सपीरियंस किया है कि divorce फाइल करने के बाद भी couple वापस आता है, अपना जो पिटीशन है वापस लेते हैं और वापस रिश्ता जुड़ जाता है?
बिल्कुल, अ, अ, कई बार ऐसा हमारे साथ कोर्ट में एक्सपीरियंस हुआ हुआ है कि अ, बहुत जोश के साथ में या ज- अ, ज- इरादा कहें कि बहुत गुस्से के साथ के अंदर कपल्स जो हैं वो कोर्ट में आते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
कभी लड़का क- फे- अ, फाइल करता है, कभी लड़की फाइल करती है और कभी-कभी तो म्यूचुअल कंसेंट से भी फाइल करते हैं, यानी कि दोनों के दोनों चाहते हैं कि हम divorce ले, ले लेंगे और आपस में हम ये रिश्ता अ, कायम नहीं रखेंगे।
जी। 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 जी।
अ, परंतु अ, बहुत अच्छी बात है अ, कि कुछ मेरे निजी एक्सपीरियंसेस भी हुए हैं एज अ लॉयर कि जहाँ पे जो लड़की थी वो इतनी डिटर्मिन्ड थी, स्पेशली the girl जो होती है, शायद वो emotional जो उनका कोशंट होता है वो ज़्यादा होता है और अ, या तो बच्चों की वजह से या खुद आपसी जो एक वो प्यार की जो रोशनी जो डॉक्टर साहब बता रहे थे, अगर वो वो जागृत करना चाहती है तो उस वजह से रिश्ते जो है वापस जुड़ भी जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, कनेक्शन की हम बात कर रहे थे, रोशनी की बात कर रहे थे। जी। हम्म, हम्म। जी।
कई बार ऐसा हुआ है कि काउंसलिंग की वजह से आजकल कोर्ट्स के अंदर मध्यस्थता केंद्र बन गए हैं, मीडिएशन जब समझाते हैं अपनी छोटी सी जो गलती होती है वो रियलाइज़ होती है, तो जोड़े जो है, जो कपल्स हैं वो वापस जुड़ भी जाते हैं और अपने केसेस को वापस ले लेते हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी। जी। जी, बेशक रेखा जी, तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ हमने jaago की शुरुआत की। हम बेशक divorce की बात कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ हम सॉल्यूशंस की भी बात कर रहे हैं कि लीगली भी कपल्स वापस आते हैं, रिश्ता बनता है और इमोशनली भी कहीं ना कहीं कनेक्शन होता है जो हम ढूंढ ढूंढ पाते हैं। तो ये था एक पॉजिटिव नोट, लेकिन उसके साथ हम वो हालात भी देखते हैं जो ऐसे बन जाते हैं कि जो रिश्ता होता है वो divorce की कगार तक पहुँच जाता है।
अरे प्लीज एक बार मेरी बात सुनो तो सही। नहीं, बस बहुत हो गया, अब हम साथ साथ नहीं रह सकते। मैं बहुत तंग आ चुकी हूँ तुमसे और तुम्हारे इन रोज रोज के ड्रामों से। शादी, जिसे हमारे समाज में दो इंसानों के बीच जन्मों जन्मों का बंधन माना जाता है, लेकिन कभी-कभी इस रिश्ते की नींव जाने अनजाने या किसी मिसअंडरस्टैंडिंग के चलते कमजोर पड़ने लगती है और फिर शुरू होता है रिश्तों में कड़वाहट और बात-बात पर तनतनी का दौर। देखते ही देखते हंसती खेलती फैमिली पर छा जाते हैं गमों के बादल। ऐसे में दोनों पार्टनर्स के मन में बस यही ख्याल आता है कि जितना जल्दी हो सके दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएं। लेकिन यहाँ पर आपको ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि आपके इस फैसले का फर्क सिर्फ आप पर ही नहीं पड़ता, बल्कि आपसे जुड़े हर इंसान पर पड़ता है। इसलिए किसी भी डिसीजन पर पहुंचने से पहले आपसी समझौते का हर संभव प्रयास करें। इसमें आप किसी ऐसे व्यक्ति का भी सहारा ले सकते हैं जिसकी बातों को आप दोनों तवज्जो देते हो। फिर भी अगर आप दोनों को ऐसा लगता हो कि अब जीवन के पथ पर आप हमराही बनकर नहीं चल सकते, तो ऐसे में हमारे देश का कानून आपको divorce लेने का पूरा हक देता है, बशर्ते divorce की वजह वाजिब होनी चाहिए। इसलिए कोई भी फैसला ले, लेकिन सोच समझकर।
बेशक कोई भी फैसला सोच समझ कर लीजिए। जैसा कि हमने शुरुआत में भी कहा कि divorce में सिर्फ एक रिश्ता नहीं टूटता, पूरा परिवार टूट जाता है। लेकिन अगर फिर भी आपको ऐसा लगता है कि वो रिश्ता अब आगे आप कंटिन्यू नहीं कर सकते, आपकी खुशी उसमें तबाह हो रही है, तब आप स्टेप ज़रूर लें। यहाँ पे खुराना जी, हम divorce की अगर बात कर ही रहे हैं तो फिर जो रिश्ता होता है, ऐसा क्या हो जाता है रिश्ते में जो कि divorce तक बात पहुँच जाती है और क्या हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं?
अ, देखिए कई सारी अ, बातें होती हैं यहाँ पर अ, चाहे वो साइकोलॉजिकल लेवल पे हो, चाहे वो सोशल लेवल पे हो।
हम्म, जी।
जब मैं साइकोलॉजिकल कह रहा हूँ तो अ, अक्सर मैं कहूँगा 99% लोगों को यही नहीं मालूम होता है कि वो शादी कर क्यों रहे हैं और अगर कर रहे हैं तो उसके बाद क्या करेंगे और क्या होंगे।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
और हमारे यहाँ अ, शादी को सिर्फ वेडिंग के रूप में देखा जाता है कि वेडिंग हो गई तो शादी हो गई, जबकि शादी तो रोज़ चलनी है।
हम्म, हम्म।
तो कुछ भी वो मुद्दे हैं जो एक दूसरे के जो differences हैं, चाहे वो उनके लाइक्स डिसलाइक्स हैं, उनके वैल्यूज़ हैं, उनके बिलीव्स हैं, ये मुद्दों की वजह से डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो है वो differences बनते चले जाते हैं।
जी, बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा बहुत बड़ा रोल रहता है कि जो इन लॉज होते हैं, यानी कि जो निजी लोग हैं वहाँ पे, उस घर में और लोग हैं, बहन भाई हैं या पेरेंट इन लॉज हैं, तो वो लोग भी जब अपना इंटरफेरेंस दिखाते हैं, इंडिया में तो खास करके जब उनका इंटरफेरेंस इतना ज़्यादा आ जाता है और शादी, इन दोनों की शादी और ये जो नया नई लड़की घर में आ रही है, उसकी जो डिफरेंटनेस जब इन सबको भी बहुत तंग करती है तो शादी के अंदर वो बहुत दिक्कतें उठा देते हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी, यहाँ पे खुराना जी आपने एक बहुत बड़ी बात कही कि शादी सिर्फ एक साथ फेरे और सिर्फ एक रिचुअल नहीं है, ये रोज़ाना जीना होता है और वहीं से स्ट्रॉन्ग एक रिलेशनशिप होता है।
बिल्कुल।
और जो आपने दूसरी बात कही कि आसपास जो लोग होते हैं, आपके रिश्तेदार होते हैं, वो बहुत बड़ा कारण कभी-कभी बन जाते हैं, लेकिन अगर खुद का रिश्ता ही मजबूत होगा तो बाहर कोई भी इंसान उसको नहीं तोड़ सकता है।
बिल्कुल। सही।
लेकिन इसके साथ साथ रेखा जी, कानून क्या कहता है कि अगर परेशानी आती है, बिल्कुल टकराव हो जाता है, रिश्ता टूटने लगता है, तो divorce और जो legal है, कानून है, वो क्या कहता है?
जी। अ, ऐसे सिचुएशन के अंदर जब लड़के और लड़की ने, husband एंड wife ने ये फैसला कर ही लिया है कि हमको साथ नहीं रहना, तो एक जो कानून के अंदर बहुत अच्छा प्रावधान है वो है म्यूचुअल कंसेंट से divorce लेने का, जिसके अंदर दोनों जॉइंट पिटिशन फाइल करते हैं कोर्ट के अंदर, एक दूसरे पर कोई तरह का कीचड़ नहीं उछालते हैं, कोई तरह का लांछन नहीं लगाते हैं, जिसको हम कहते हैं कि don't wash dirty linen in public.
हम्म, हम्म। जी। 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 हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
तो इस तरह का कोई गलत काम नहीं करते और एक मैच्योर्ड मैच्योर लोगों की तरह कोर्ट में जाके यही स्टेटमेंट देते हैं कि देखिए हमने शादी ज़रूर करी थी, परंतु हम एक साल से ज़्यादा अलग रहते हैं।
हम्म। जी।
वो एक मैंडेटरी प्रोविजन होता है कि बताना पड़ता है कोर्ट में, और हम एक साल से ज़्यादा अलग रहते हैं और अब हमने बहुत कोशिश कर ली है पर हम इस रिश्ते को और नहीं निभा सकते।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और वही एक पॉजिटिव बात जो कोर्ट इस सिचुएशन के अंदर देखती है कि ऐसे केस में भी जहाँ पे जॉइंट पिटिशन फाइल करते हैं वहाँ कोर्ट में जाते ही divorce नहीं हो जाता है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
उसके बाद में भी कोर्ट कहती है कि कम से कम कम से कम आप छः महीने इंतज़ार करिए और छः महीने के बाद आके बताइए कि क्या आपका फैसला अडिग है या आप वापस जुड़ना चाहते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी। जी, यहाँ पे रेखा जी आपने बताया कि अगर म्यूचुअल कंसेंट से म्यूचुअल divorce होता है तो उसके क्या-क्या कायदे कानून हैं।
जी।
आगे हम बात करेंगे कि अगर एक ही इंसान परेशान है, दूसरे इंसान के साथ नहीं रहना चाहता तो कानून क्या कहता है।
जी।
उससे पहले हम अपने कॉलर से बात करेंगे जिन्होंने हमें दिल्ली से कॉल किया है। बताइए।
हेलो।
जी।
या हाय, मैं अपना नाम नहीं बोलना चाहूँगी, मैं दिल्ली से बोल रही हूँ और uh, मेरी शादी को दस साल हो गए हैं एंड uh, मुझे एक्चुअली uh, मेरा सात साल का बेटा भी है और uh, uh, मेरी शादी love marriage थी और love marriage थी और मैं एक बहुत अच्छी हाई फैमिली से बिलोंग करती हूँ और मैंने एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली में शादी की, एक जॉइंट फैमिली थी और मैं एक न्यूक्लियर फैमिली, ब्रोकन फैमिली से आती हूँ।
जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
Now the thing is कि एक्चुअली हम दोनों में कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं थी शादी के बाद एंड ये सडनली चेंज। मेरे को ये लगता था कि मैं ब्रोकन फैमिली से आई हूँ तो मुझे you know जेठों का दे, देवरों का और you know ये सबका प्यार मिलेगा, भाई बहनों का प्यार मिलेगा, भाभीियों का प्यार मिलेगा।
जी। जी।
But just happened the opposite you know. तो मुझे मतलब इसने मेरे को ये भी नहीं शो किया था कि मेरे पास कमरा भी नहीं है और मेरी मम्मा ने
हम्म हम्म। जी, यहाँ पे हम आपसे बहुत ही संक्षेप में ये जानना चाहेंगे कि आप अब आगे क्या चाहती हैं? आप उसी फैमिली में ढल जाना चाहती हैं या अब आप चाहती हैं कि आप उस रिश्ते से निकलना चाहती हैं?
मैम एक्चुअली मैं उस रिश्ते से निकलना चाहती हूँ, लेकिन क्योंकि तीन साल पहले इन्होंने मेरे अगेंस्ट इन्होंने मेरे को थ्रेटन किया था कि मैं एडल्ट्री का केस तुम पे करूँगा, क्योंकि I had an extra marital affair with someone, क्योंकि हमारे बीच में अंडरस्टैंडिंग नहीं थी।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
तो मैं इसे कोई एक्सक्यूज़ नहीं कहूँगी, बट the thing is क्योंकि मेरा बच्चा था बीच में, इसीलिए मैं इन लोगों के साथ एडजस्ट कर रही हूँ।
जी।
एंड ऊपर से बात ये भी है मैम, इसी चीज़ के साथ मैं ये एंड करना चाहूँगी क्योंकि मैं आपको अभी टेलीविज़न पे देख रही हूँ और मैंने म्यूट किया हुआ है, लेकिन द थिंग इज़ कि मैं अ, अपने बच्चे की वजह से इसको छोड़ना नहीं चाहती। हम लोग कोशिश कर रहे हैं, इन्होंने वहाँ पे ये शो किया हुआ है कि हम डेढ़ साल से अलग रह रहे हैं, लेकिन जब वो हमको देने आए थे अलग अलग हमारे घरों में, तो उन्होंने देखा कि मैं इनके साथ ही थी।
जी। जी। हम्म हम्म।
कोई कोर्ट से आया था वो देने के लिए petition, I don't know what was it, तो मैं इनके साथ ही थी and we were sleeping on the same bed and we were having all kind of relation with each other.
जी। जी। ji. जी अ, जी, हम समझते हैं आपकी प्रॉब्लम और आपने जितने भी क्लॉजेस बताए हैं उसके हिसाब से आगे क्या सोल्यूशन निकल सकता है ये हम जानेंगे, लेकिन यहाँ पे रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
इन्होंने
jaago में आज हम बात कर रहे हैं Divorce Solutions की कि divorce अगर लेना चाहते हैं तो क्या कहता है कानून, और अगर उस divorce के पड़ाव से आप वापस आना चाहते हैं तो क्या है ज़रिया। ब्रेक पर जाने से पहले दिल्ली से जो हमारी कॉलर थी, लेकिन जितना हम उनको समझ पाए तो उनके ही मस्तिष्क में कुछ कश्मकश है। उन्होंने पहले बोला वो divorce लेना चाहती हैं, चलते चलते उन्होंने बोला कि अब बच्चे के वजह से भी वो साथ रहना चाहती हैं।
हुँ।
तो पहले आप उनको साइकोलॉजिकली क्या advice करेंगे?
अ, मैं तो उन्हें यही कहना चाहूँगा कि पहले आप अपने मन में क्लियर हो जाइए कि आपको क्या चाहिए।
जी। हम्म।
अ, उन्होंने ये कहा कि अ, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में मैं चली गई थी और इसको मैं एक्सक्यूज़ नहीं कहती।
जी। हम्म, हम्म।
अ, मैं यहाँ पर कोई नहीं होता हूँ कहने वाला कि वो सही था या गलत था, बट इनको अपने आप से पूछना है कि आज ज़िंदगी में क्या चाहिए।
जी।
वो सब गुजर चुका, आपने एक्सपेरिमेंट किया और आप आ, अगर थ्रेट की वजह से आई हैं तो थ्रेट की वजह से क्यों आई हैं।
जी। जी। जी।
फाइनली आपको चाहिए का इसके ऊपर आप क्लैरिटी लाइए, बजाय कि ये सारी सीक्वेंशियल बातें या सिचुएशनल चीज़ें जैसे कि बच्चे का क्या होगा या मेरे को थ्रेट किया जाएगा,
हम्म, हम्म। जी।
हुँ।
जी।
तो वो तो आपको रोड चलते भी कोई भी थ्रेट कर सकता है और कोई भी आपको स्यू कर सकता है।
जी। जी, तो यहाँ पे खुराना जी पहले आप उनको ये advice करेंगे कि खुद से जानें, सवाल पूछें, जो पास्ट हो गया वो निकल गया, उससे डरे ना, और आगे पहले क्लियर माइंड से, क्योंकि यहाँ पर अगर आप हमें सुन रही हैं अभी तो यहाँ पर आपको पहले क्लियर करना है, कोई अगर आप डिसीजन लेगी तो उसके हिसाब से कानून क्या कहता है तब हम या कानून आपको advice कर पाएगा। तो पहले आप थोड़ा सा क्लियर करिए कि आप क्या चाहती हैं। आप वापस हमें कॉल कर सकती हैं क्लियर थॉट के साथ, उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि उस क्लियर थॉट के साथ हम आपको आगे कुछ legal advice दे सकें। अभी हमारे साथ एक कॉलर जुड़ी हैं चंडीगढ़ से, बताइए, पूछिए अपना सवाल।
हेलो।
जी।
मैम मैं बोलना शुरू करूँ?
जी बताइए।
मैम एक्चुअली मैं चंडीगढ़ से बोल रही हूँ। मैम मैंने आप, आ, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मेरा शादी से पहले भी अपने husband के साथ काफ़ी टाइम अफेयर था। उसके बाद अब सात साल हो गए हैं मेरी marriage को और अब छः साल का बच्चा भी है। तो मैं उनके घर में नहीं रह पा रही हूँ क्योंकि उनकी मदर का बिहेवियर वर्स्ट है।
हम्म हम्म।
तो अब जाकर मुझे ऐसा लगता है कि शायद मुझे अपने husband से अलग हो जाना चाहिए।
हम्म।
क्यों? क्योंकि मैं अप, अपनी मदर इन law से सबसे पहले अलग होना चाहती हूँ।
जी।
मैम मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि मेरे को बेसिकली फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए अगर मैं चाहूँ अपने husband को मैं किस तरीके से बोल सकती हूँ?
जी।
मतलब एक divorce ही एक ऐसा जरिया है जिसके जिससे मुझे फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा कि divorce के बगैर भी वो मुझे एक घर लेके देंगे और मेरे को फाइनेंशियली असिस्ट करते हैं। ऐसा कोई legal प्रोसीजर है कि नहीं है?
जी जी बिल्कुल। रेखा जी क्या कहेंगी आप?
divorce बिल्कुल आपने सही कहा कि आपको ज़रूरी नहीं है कि आप divorce लें ही तभी आपके husband आपको खर्चा देंगे, ऐसा कानून में कहीं भी कंपल्शन नहीं है।
जी।
अगर आप चाहती हैं कि आपके husband आपको मेंटेनेंस प्रोवाइड करें और आप अपना जो रिश्ता है उनसे अलग ना करें, मतलब divorce ना लें, तो आप उनके ऊपर सेक्शन 125 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत अपने खुद के लिए और अपने बच्चे के लिए, दोनों के लिए खर्चा भत्ता मांग सकती हैं। और साथ साथ एक जो नया कानून आया है 2005 के अंदर, protection of women from domestic violence, इस एक्ट के तहत भी अगर आप केस करती हैं अपने husband के ऊपर, और आप चाहें तो अपनी मदर इन law के ऊपर भी कर सकती हैं, क्योंकि अगर वो आप कहती हैं कि वही आपको ज़्यादा हैरेस करती हैं, तो इस कानून के तहत भी आपको खर्चा भत्ता मिलेगा। आपके husband का अगर स्टेटस प्रोवाइड करता है कि वो उनका खुद का घर है, तो husband के ऊपर ये भी जिम्मेदारी बन जाती है कि वो इनको भी एक रहने का मकान दें।
जी जी।
और अगर वो उस एक नया मकान नहीं लेके दे सकते तो उस पर्टिकुलर घर के अंदर भी जहाँ वो रहते हैं, तो उस कमरे के अंदर भी एक तरह का, उस घर में एक तरह का हो सकता है सोल्यूशन कि अलग अलग कमरे हो जाएं, बंटवारा हो जाए, या उसी स्टेटस का उनको किराए का मकान दिया जाए।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
तो divorce लेना कहीं पर भी कानून के अंदर ये कंपल्शन नहीं है और अपना खर्चा जो है वो आराम से मांग सकती हैं।
जी। जी, तो ये आपके लिए अच्छी बात है कि आपको divorce की ज़रूरत नहीं है, आप पूरी मेंटेनेंस क्लेम कर सकती हैं अपने husband से। और ये हमें कहीं न कहीं एक उम्मीद भी बची रहती है कि जब आप अलग रहते हैं अपने बच्चे के साथ और मेंटेनेंस सब मिल रही है, तो हो सकता है वो आपके साथ आकर रहना शुरू हो जाए और आप अपने जब इन-लॉज़ से अलग रहेंगी तो शायद आपके इन-लॉज़ के साथ भी आपका रिलेशनशिप बेटर हो जाए।
जी।
तो पहली आप ये स्टेप अगर आपको लगता है कि ये आप लेना चाहती हैं तो इससे भी आप शुरुआत कर सकती हैं।
जी।
और जैसा कि रेखा जी ने कहा कि बिल्कुल आपको मेंटेनेंस आपके husband से ज़रूर मिलेगा। अब हमारे साथ जुड़ी हैं आस्था जी अहमदाबाद से। आस्था जी अपना सवाल पूछिए।
हेलो।
जी। जी आस्था जी बताइए। आस्था जी से हमारा संपर्क टूट गया है। पटना से हमारी एक कॉलर जुड़ी है हमारे साथ। जी पूछिए सवाल।
है।
हेलो।
जी बताइए।
नाम तो नहीं बताऊँगी लेकिन मैं क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि मेरा हाँ पटना से मैं मैम ये बोलना चाहती हूँ कि मेरा कोर्ट सिविल कोर्ट में केस था husband ने divorce कर दिए थे रिस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट कर दिए थे फिर वो बदल के तलाक का किए।
जी।
तो पाँच साल केस चलने के बाद हाई कोर्ट में जब आया जब हमसे पूछा गया और बहुत थ्रेटनिंग देते थे उनके परिवार वाले पति हमको चाहते थे लेकिन हमने दबाव में आ करके मानसिक तनाव में आ करके हमने कोर्ट में हमसे जज साहब पूछे कि आप जाना चाहते हैं? तो हम बोले नहीं जाना चाहते। इसी में मेरा divorce भी हो गया और मेरे बच्चों को भी मेंटेनेंस नहीं मिला। हमको भी नहीं जज तुरंत लिख दिए कि इसे कुछ नहीं मिलना चाहिए। तो फिर husband तुरंत ये चीज़ सुनते ही दो महीना दस दिन के अंदर दूसरी शादी भी कर ली।
जी जी बिल्कुल। अ, बेशक आपकी परेशानी का क्या हल निकल सकता है हम ज़रूर जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। divorce सॉल्यूशन की क्या निकल सकता है, divorce का सॉल्यूशन, divorce तक हम पहुंच भी जाते हैं तो आगे बहुत सी चीज़ें सामने आती हैं कि मेंटेनेंस ही सामने आई, तो उनका सवाल था कि ज़बरदस्ती शायद उन्होंने divorce दिया और उसके बाद मेंटेनेंस उनको नहीं मिल रही है, कैसे उनकी परेशानी का हल निकल सकता है?
जी। हम्म। हम्म। जितना सवाल समझ आया मुझे अ, इनका जो बिहार से बोल रही हैं वो यही है कि इनका divorce तो हो गया पर खर्चा नहीं मिल रहा है।
हम्म। जी।
अब डिपेंड करता है कि इन्होंने जो divorce लिया है वो किन शर्तों पे मिला है उनको कोर्ट से।
जी।
अगर इन्होंने म्यूचुअल कंसेंट से divorce लिया यानी कि दोनों की रजामंदी से, तो उसके अंदर भी कुछ शर्तें होती हैं और वो तलाक तभी मिलता है, जज साहब वो तलाक का फरमान तभी पास करते हैं जब वो इस बात से सेटिस्फाइड हो जाए कि लड़का और लड़की अपनी रजामंदी से divorce ले रहे हैं और जो शर्तें हैं उनको दोनों समझ चुके हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
कई बार ऐसी सिचुएशंस भी होती हैं जहाँ पे लड़की कहती है कि मैं divorce चाहती हूँ और मेंटेनेंस नहीं चाहती हूँ बिल्कुल भी, क्योंकि मैं खुद समृद्ध हूँ, मैं खुद कमाती हूँ, अपने पाँव पे खड़ी हूँ।
जी, जी। जी, जी।
अब देखना पड़ेगा ये पूरी बात तो इनकी पिटिशन किस आधार के ऊपर इनकी अलाउ हुई थी, किस आधार के ऊपर इनको तलाक मिलेगा, वो सब बिना देखे हम इनको पूरा गाइड नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म। जी। जी।
अ, अगर इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि जी मेरे को मेरी इनकम है, मैं सेल्फ सफिशिएंट हूँ, मुझे मेंटेनेंस नहीं चाहिए, तो वो तो फिर बात खत्म हो जाती है कि आप उस बात को रीओपन नहीं कर सकती हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
परंतु अगर इनके साथ कहीं पे धोखाधड़ी हुई है और ये लिखा गया है कि ये कमाती हैं, आत्मनिर्भर हैं और ऐसा नहीं था, तो अ, क-, किसी दबाव में हुआ है, कोई फ्रॉड इनके साथ कमिट हुआ है, तो फ्रॉड तो कभी भी ओपन हो सकता है, ये उसको चुनौती दे सकती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। गलत इन्फॉर्मेशन अगर दी है, जी। हम्म, हम्म। हम्म, तो रेखा जी हम यहाँ पे उनको यही advice करेंगे कि आप किसी लॉयर से संपर्क करें, अपना जो इंडिविजुअल केस है उसको डिस्कस करें, देखें कि उसमें क्या-क्या क्लॉजेज हैं और उसमें क्या ऐसा क्लॉज है कि आप उसको रीओपन कर सकती हैं कि नहीं, इसलिए ज़रूर किसी लॉयर से आप अपना इंडिविजुअल केस को स्टडी कराएं।
हाँ जी, एब्सोल्युटली।
फिलहाल हमारे साथ जुड़े हैं रमेश जी दिल्ली से। रमेश जी अपना सवाल पूछिए। रमेश जी अपने घर के टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए, हम तभी आपसे बात कर पाएंगे।
हाँ जी मैडम, गुड इवनिंग।
जी, गुड इवनिंग।
मैडम मैं रमेश बोल रहा हूँ। मेरे ब्रदर इन law और उनकी जो wife हैं, उनकी सेवन इयर्स marriage हो गई है और उनके टर्म्स ठीक नहीं है, शुरू से ही टर्म्स ठीक नहीं है, लेकिन बीच में फिर कुछ हमने काउंसिल करने की कोशिश करी उनको, तो उनकी एक बेटी हो गई।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अभी जो उनकी जो wife है वो किसी तरह से भी एडजस्ट करने को तैयार नहीं है हमारे घर के माहौल के अंदर। Being the I am the eldest in the family, मेरी एक wife, उनके दो, मतलब मेरी wife और उनके ब्रदर दोनों ही घर में है, मैं सबसे उनका दामाद हूँ।
hmm, hmm.
मैं बड़ा कंसर्न हूँ, मैं my in laws are very innocent.
जी। हम्म, हम्म।
अब वो लड़की किसी से भी किसी तरह से भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, घर में एडजस्ट करने को तैयार नहीं है।
जी।
हमने बड़ी कोशिश करी सभी लोगों ने, मैंने, मेरी wife ने किसी तरह,
जी बिल्कुल रमेश जी, जैसा कि आपने बताया कि उनकी काउंसलिंग भी कराई, लेकिन कहीं काउंसलिंग बीच में तो उनको फ़ायदा पहुंचाया, लेकिन हाँ, इन्होंने खुद की।
नहीं, काउंसलिंग इन्होंने खुद की। हाँ।
रमेश जी, आपने खुद काउंसलिंग की कि किसी प्रोफेशनल के साथ आपने काउंसलिंग कराई?
और मेरी wife है मैडम।
जी, तो क्या कर सकते हैं?
अ, देखिए अ, इन्होंने अच्छी-अच्छी बातें बताई होंगी ज़ाहिर है, और अच्छी बात की होगी क्योंकि इनका कंसर्न है तो अपनी तरफ से सही किया होगा।
हम्म। जी, जी।
पर उस लड़की को अ, समझना यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरी है अगर शादी को अभी ठीक करना चाहते हैं, इवन मोर क्योंकि अब बच्चा हो चुका है, वो भी इन्वॉल्व है और इनके ब्रदर इन law की ही बीवी है और उन्हीं का ही बच्चा है, तो शादी तो अच्छी चलनी चाहिए।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
आई आई टोटली अंडरस्टैंड कि उनका कंसर्न बहुत सही है।
जी।
राइट यहाँ पे ये रहेगा कि अगर दोनों आएँ और दोनों को प्रॉपर किसी साइकोलॉजिस्ट से, अच्छे किसी काउंसलर से समझवाया जाए कि at the end of the day आप कहाँ पहुँच रहे हैं ज़िंदगी में, और दोनों को मौका दिया जाए अपनी प्रॉब्लम्स के डीपर रूट्स को कहने का और समझाने का।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और यहाँ पे जो भी विकल्प हों वो दोनों मिलकर ही करें, एक तरफा होकर के नहीं।
जी। जी।
इनका कंसर्न सही है, बिल्कुल मैं इनके उससे रिलेट करता हूँ, पर इसको प्रोफेशनली अगर ढंग से कराया जाए, अनबायस्ड होकर के, तब होता है और तब बेटर रहता है।
हम्म। जी। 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 जी, तो यहाँ पर खुराना जी, जैसे कि इन्होंने, रमेश जी आपने घर में ही काउंसलिंग कराई है, प्रोफेशनल हेल्प बेशक ज़्यादा बेहतर होती है और जैसे कि यहाँ पे हमें एक स्कोप नज़र आ रहा है कि काउंसलिंग से उन पे फ़र्क पड़ा और एक बेटी भी हुई, ये एक बहुत बड़ा रिलेशनशिप जब एक अच्छे पड़ाव पर पहुँचता है तभी हम आगे बढ़ पाते हैं।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल
तो उनके अंदर ये टेंडेंसी है कि वो लोगों को समझती हैं, इसमें प्रोफेशनल हेल्प, अ, बेशक फ़ायदेमंद रहेगी। अ, रेखा जी, चलते चलते बहुत संक्षेप में जानना चाहेंगे कि हमने पहले म्यूचुअल कंसेंट से divorce देखा, लेकिन अगर कोई एक ही पार्टनर divorce लेना चाह-, चाहे तो क्या है प्रोसेस?
जी। ऐसे सिचुएशन के अंदर कोई भी पति या पत्नी जो है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज की अदालत में जाके divorce का मुकदमा फाइल कर सकता है under section 13 of the Hindu marriage act.
जी। हम्म, हम्म।
और उसमें कई सारे रीजंस दे रखे हैं। फर्ज करिए जैसे मानसिक या शारीरिक क्रूअल्टी है, अडल्ट्री है, चेंज ऑफ रिलीजन है, या कोई आपको कोई वेनरल डिजीजेस है, या दूसरे की जान को खतरा है, या आप सात साल से ज़्यादा पति या पत्नी लापता है, इन किसी भी वजह से पति या पत्नी दोनों एक तरफा होकर भी कोर्ट में आगे जा सकते हैं और अपनी पिटिशन तलाक के लिए फाइल कर सकते हैं।
जी। हम्म, जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, जी। जी, जैसे कि रेखा जी आपने कहा कि अलग-अलग हालात होते हैं, हर रिलेशनशिप के अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं, तो यही आप देखिए कि आपका रिश्ता किस पड़ाव पर है, पीछे वापस आ सकते हैं तो बेहतर ही है, लेकिन अगर नहीं हो सकता तो आप अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत भी कर सकते हैं कानून कानून आपके साथ है। रेखा जी बहुत बहुत धन्यवाद jaago में आने के लिए।
Thank you.
Kamal Khurana जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो आज jaago के ज़रिए हम सब आपको यही कहना चाहते हैं कि divorce के बाद सॉल्यूशंस का भी ध्यान रखें, या फिर लीगली या फिर emotionally काउंसलर से मिलिए। अगर वो भी बात नहीं बनती तभी आप लीगली अलग होने की सोचिए, बेहतरी उसी में रहती है। तो आज jaago में इतना ही।